नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 6 फरवरी, दिन मंगलवार। खबरों के बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बिहार लघु उद्यमी योजना का किया उद्घाटन। KK Pathak ने स्कूल के बेंच डेस्क के लिए जारी किया आदेश। बारिश के बाद Bihar का बदला मौसम। परीक्षा का पेपर लीक करने पर होगी 10 साल की सजा। इंग्लैंड पर भारत की जीत के बाद रोहित शर्मा ने इन दो खिलाड़ियों की की तारीफ। अब चलिए बढ़ते हैं Bihar के अब तक के 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Punjab National Bank में Specialist Officer के पदों पर निकली भर्ती। वैसे उम्मीदवार जो बैंक में नौकरी करने के इच्छुक हैं उनके लिए सुनहरा अवसर है। दरअसल Punjab National Bank द्वारा Specialist Officer के 1025 पदों पर भर्ती निकाली गई है। इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक वेबसाइट pnbindia.in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। आवेदन प्रक्रिया कल से शुरू है और आवेदन करने की अंतिम तारीख 25 फरवरी 2024 है। इस पद के लिए शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवारों के लिए जरूरी है कि उन्होंने सीए या सीएमए या सीएफए या फुल टाइम एमबीए न्यूनतम 60% अंकों के साथ पास किया हो। उम्मीदवारों की आयु 21 से 28 वर्ष के बीच होनी चाहिए। इस भर्ती के लिए उम्मीदवारों से ग्यारह सौ अस्सी रुपये आवेदन शुल्क के रूप में लिए जाएंगे। हालांकि जो उम्मीदवार आरक्षित वर्ग से हैं उन्हें इस भर्ती के लिए उनसठ रुपये आवेदन शुल्क के रूप में देने होंगे। परीक्षा का पेपर लीक करने पर होगी 10 साल की सजा। परीक्षा का पेपर लीक करने पर अब 10 साल की सजा होगी। लोकसभा में पेपर लीक बिल पास हुआ है। केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने इस बिल को पेश किया है। इसके अंतर्गत कड़ी सजा और जुर्माने का प्रावधान किया गया है। अब पेपर लीक में दोषी पाए जाने पर 10 साल की सजा होगी और 1 करोड़ तक का जुर्माना भी लगाया जाएगा। वहीं दूसरे कैंडिडेट की जगह परीक्षा देने पर 3 से 5 साल की सजा होगी। पेपर लीक व नकल मामले में कोई संस्थान अगर दोषी होते हैं तो उससे परीक्षा का पूरा खर्च वसूला जाएगा। उसकी संपत्ति भी जब्त की जा सकती है। UPSC, SSC, railway banking, NEET, medical एवं इंजीनियरिंग समेत अलग अलग परीक्षाओं के लिए यह नियम लाया गया है। आपको बता दें कि राष्ट्रपति ने अपने अभिभाषण में भी पेपर लीक को लेकर चिंता जताई थी। इसके बाद अब लोकसभा में पेपर लीक बिल पास हो गया है। Bihari Pehchan में आज हम बात करेंगे Ramdhari Singh Dinkar के बारे में। Ramdhari Singh Dinkar हिंदी के एक प्रमुख लेखक, कवि व निबंधकार थे। वे आधुनिक युग के श्रेष्ठ वीर रस के कवि के रूप में स्थापित हैं। दिनकर स्वतंत्रता पूर्व एक विद्रोही कवि के रूप में स्थापित और स्वतंत्रता के बाद राष्ट्र कवि के रूप में जाने गए थे। वे छायावादोत्तर कवियों की पहली पीढ़ी के कवि थे। एक तरफ जहां उनकी कविताओं में ओज, विद्रोह, आक्रोश और क्रांति की पुकार है, तो वहीं दूसरी तरफ कोमल श्रृंगारिक भावनाओं की अभिव्यक्ति है। इन्हीं दो प्रवृत्तियों का चरम उत्कर्ष हमें उनके कुरुक्षेत्र और उर्वशी नामक कृतियों में भी मिलता है। दिनकर जी का जन्म 24 सितंबर वर्ष 1908 को Bihar के बेगूसराय जिले के सिमरिया गांव में हुआ था। उन्होंने patna विश्वविद्यालय से इतिहास, राजनीति विज्ञान में बीए किया था।
KK Pathak ने स्कूल के बेंच डेस्क के लिए जारी किया आदेश। KK Pathak ने स्कूलों के बेंच व डेस्क के लिए नया आदेश जारी किया है। प्रधानाध्यापक की मौजूदगी में स्कूलों के बेंच व डेस्क की जांच की जाएगी। इसकी जांच रिपोर्ट पर इंजीनियर और प्रधानाध्यापक हस्ताक्षर करेंगे। इसके बाद जिलों के ऑफिस में ये रिपोर्ट आएगी। इसको लेकर सभी जिलों को आदेश भेज दिया गया है। स्कूलों में एजेंसी के माध्यम से बेंच व डेस्क भेजे जाते हैं। वहीं इसकी गुणवत्ता को मानक के रूप में देखने का आदेश दिया गया है। साथ ही इसकी गिनती कराने का भी आदेश है। जानकारी के अनुसार स्कूलों में बढ़िया क्वालिटी का बेंच और डेस्क उपलब्ध कराने के लिए सरकार की ओर से करोड़ों रुपए खर्च किए जा रहे हैं। अब स्कूलों में बेंच और डेस्क की संख्या को स्टॉक पंजी में दर्ज कराना है। स्कूलों में पहले से उपलब्ध और नए बेंच डेस्क का अलग से रिकॉर्ड रखा जाएगा। इससे पता चल सकेगा कि आगे कितने बेंच व डेस्क की जरूरत है। Bihar में National School Chess Championship में उनतीस राज्य के हजारों खिलाड़ी लेंगे हिस्सा। Bihar में पहली बार होने वाली बारहवीं National School Chess Championship 2024 का आज ज्ञान भवन patna में उद्घाटन होगा। मुख्य अतिथि अर्जुन पुरस्कार विजेता और ग्रैंड मास्टर प्रवीण कुमार थिप्से इसका उद्घाटन करेंगे। Bihar राज्य खेल प्राधिकरण और ऑल इंडिया चेस फेडरेशन के संयुक्त तत्वाधान में आयोजित इस चैंपियनशिप का उद्घाटन हुआ है। इसमें उनतीस राज्य के हजार से अधिक खिलाड़ी शामिल होंगे। छह से दस फरवरी 2024 तक इस प्रतियोगिता का आयोजन होगा। Under seven, under nine, under eleven, under thirteen, under fifteen एवं अंडर सेवनटीन आयु वर्ग के बालक और बालिकाओं का बारह श्रेणियों में मुकाबला होगा। चालीस सदस्यीय निर्णायक मंडल विजेताओं का चयन करेगी। विजेता खिलाड़ियों को कुल पांच लाख से ज्यादा के नगद पुरस्कार सहित मेडल और ट्रॉफी दिए जाएंगे। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बिहार लघु उद्यमी योजना का किया उद्घाटन। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बिहार लघु उद्यमी योजना का उद्घाटन किया है। इस मौके पर राज्य के मुख्य सचिव आमिर सुबहानी समेत विभाग के अपर मुख्य सचिव संदीप पौंड्रिक समेत अन्य पदाधिकारी मौजूद रहे। बिहार लघु उद्यमी योजना के लिए Udyami dot Bihar dot G O V dot in पर आवेदन शुरू हो गया है। सभी वर्ग के गरीबों को इसका लाभ मिलेगा। इसके अंतर्गत गरीब परिवारों के चौरानवे लाख परिवारों को दो दो लाख रुपए दिए जाएंगे। नीतीश कुमार ने Bihar में गरीब परिवारों को बड़ी सौगात दी है। आपको बता दें कि जिन लोगों की मासिक आय छह हजार रुपए से कम है, उन परिवारों के लिए Bihar सरकार ने इस योजना की शुरुआत की है। इसके अनुसार ऐसे परिवार को दो लाख रुपए दिए जाएंगे। आधार कार्ड, राशन कार्ड आदि दस्तावेज के जरिए इसके लिए आवेदन किया जा सकता है। इसके लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। मुंबई जाने वाले बिहारियों को सस्ते में मिलेगी रहने की सुविधा। मुंबई जाने वाले बिहारियों को सस्ते में रहने की सुविधा मिलेगी। दरअसल यहाँ बिहार भवन के लिए जमीन की परेशानी का हल हो गया है। इसको लेकर Bihar विधान परिषद के सभापति देवेश चंद्र ठाकुर ने जानकारी साझा की है। उन्होंने कहा है कि मुंबई में कार्यरत बिहार फाउंडेशन के अध्यक्ष कैसर खालिद समेत तमाम लोग बधाई के हकदार हैं। लंबे समय के बाद भूखंड हासिल हो गया है। इस काम में बीस सालों में सैकड़ों लोग लगे हुए थे। इनके लिए यह जीवन की एक बड़ी उपलब्धि है, क्योंकि भविष्य में हजारों भाई बहनों को यह सुविधा हल हो जाएगी। सरकार की कोशिश रंग लाई है। किफायती दर में यहाँ लोगों को रहने के लिए मिलेगा।
Bihar पैटर्न में आज हम बात करेंगे विक्रमशिला विश्वविद्यालय के बारे में। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ख्याति पाने वाला यह शिक्षा केंद्र Bihar के भागलपुर जिले में स्थित है। नरेश धर्मपाल ने 775 से 800 ईस्वी के बीच विक्रमशिला के महाविहार की स्थापना करवाई थी, जिसमें 160 विहार समेत व्याख्यान के लिए कई कक्षा बने थे। इस विश्वविद्यालय को तेरहवीं शताब्दी तक धर्मपाल के उत्तराधिकारियों का राजकीय संरक्षण मिलता रहा। इस वजह से विक्रमशिला विश्वविद्यालय चार शताब्दियों से भी अधिक समय तक अंतर्राष्ट्रीय ख्याति शिक्षण केंद्र के रूप में पाता रहा। लेकिन आगे चलकर बख्तियार खिलजी नामक आक्रमणकारी ने इस पर आक्रमण कर नष्ट कर दिया। यदि आप भारत के इतिहास में रुचि रखते हैं तो यहाँ आ सकते हैं। लोकसभा चुनाव में बच्चों को लेकर चुनाव आयोग ने दिया आदेश। लोकसभा चुनाव से पहले बच्चों को लेकर चुनाव आयोग ने आदेश जारी किया है। इसके अनुसार राजनीतिक पार्टी या कोई उम्मीदवार को अपनी रैली में बच्चों के इस्तेमाल करने से बचना चाहिए। चुनाव आयोग ने प्रचार के दौरान किसी बच्चे के उपयोग पर जीरो टॉलरेंस की बात कही है। चुनाव के प्रचार के दौरान किसी को बच्चों को शामिल नहीं करना है। साथ ही रैली के दौरान नारे लगवाने, पोस्टर वितरित सहित अन्य कार्यों में बच्चों को लेकर नहीं जाना है। इस दौरान बच्चों को गोद में भी नहीं रखना है। हालांकि माता पिता की मौजूदगी में ऐसा करने पर इस आदेश का उल्लंघन नहीं माना जाएगा। बिहार जाति सर्वेक्षण मामले में 16 अप्रैल को सुनवाई। बिहार जाति सर्वेक्षण मामले में 16 अप्रैल को सुनवाई होगी। पटना उच्च न्यायालय के आदेश को चुनौती देने वाली याचिका पर अंतिम सुनवाई के लिए 16 अप्रैल की तारीख को चुना गया है। जस्टिस संजीव खन्ना और दीपांकर दत्ता की पीठ ने सुनवाई की जरूरत को लेकर बात कही है। पिछली सुनवाई में कोर्ट ने याचिकाकर्ता को किसी भी तरह की अंतरिम राहत देने से इनकार कर दिया था। आपको बता दें कि 2 अक्टूबर 2023 को नीतीश कुमार ने सरकार ने जाति सर्वे की रिपोर्ट को सार्वजनिक कर दिया था। इस आंकड़े से पता चला था कि ओबीसी और ईबीसी राज्य की आबादी का तिरसठ प्रतिशत हिस्सा रखते हैं। वहीं राज्य की कुल जनसंख्या तेरह करोड़ सात लाख है। इसके अनुसार राज्य की आबादी में दलितों की हिस्सेदारी उन्नीस दशमलव छह पांच प्रतिशत है। Anganwadi workers 16 फरवरी को करेगी देशव्यापी हड़ताल। Anganwadi workers 16 अप्रैल को देशव्यापी हड़ताल करेंगी। केंद्र की मोदी सरकार के खिलाफ यह हड़ताल करने वाली हैं। पटना में आयोजित एक बैठक में इन्होंने ये फैसला लिया है। इनका कहना है कि वह सरकार से सवाल करेंगे कि सरकार ने आंगनबाड़ी के लिए अब तक क्या-क्या किया है। इसके अलावा आशा कर्मियों को यह सरकारी कर्मी घोषित करने की मांग करेंगे। इसके साथ ही वेतन की मुख्य मांगों को लेकर इनकी ये हड़ताल होगी। आपको बता दें कि सरकार के खिलाफ आंदोलन में Bihar के अलावा अन्य राज्य के आशा वर्कर्स भी शामिल होंगे। इन्होंने अपनी तैयारी शुरू कर दी है। एक बार फिर से अपने दिवंगत भाई सुशांत सिंह राजपूत के सपोर्ट में उतरी श्वेता। बॉलीवुड के दिवंगत एक्टर सुशांत सिंह राजपूत की बहन श्वेता सिंह कीर्ति इन दिनों भारत आई हुई हैं। श्वेता सिंह कीर्ति ने कई बार अपने भाई के सपोर्ट में आवाज उठाई है और उन्होंने न्याय दिलाने की मांग की है। अभी हाल में ही उन्होंने अपनी बुक पेन अ पोर्टल को एनलाइटमेंट और भाई सुशांत सिंह के बारे में बातचीत करते हुए कहा कि इसमें उन्होंने अपने भाई के बारे में लिखा है। श्वेता ने इंस्टेंट बॉलीवुड से बातचीत के दौरान बताया कि हम सब जानना चाहते हैं कि सुशांत के साथ क्या हुआ था और जब तक हम ये नहीं जान जाएंगे हमें क्लोजर नहीं मिलेगा। हम हमें पता लगाना होगा और इसके लिए हमें हमेशा न्याय की गुहार लगाती रहनी होगी। हम सीबीआई को बोलते रहेंगे कि वो इन्वेस्टिगेशन करते रहें और जितनी जल्दी हो सके रिजल्ट के साथ सामने आए। बारिश के बाद Bihar का बदला मौसम। Bihar के कई हिस्सों में बारिश के बाद मौसम में फिर से बदलाव देखने को मिले। पहले से ठंड बढ़ गया है। एक बार फिर से पटना सहित कई जिलों में बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग के मुताबिक आने वाले तीन दिनों तक बारिश का यही सिलसिला देखने को मिल सकता है। प्रदेश में अधिकतम तापमान की बात करें तो आज का अधिकतम तापमान 22 से 24 डिग्री और न्यूनतम तापमान 8 से 10 डिग्री और 10 से 12 डिग्री के बीच रह सकता है। मौसम विभाग के मुताबिक आज का मौसम शुष्क देखने को मिल सकता है। फास्टैग यूजर्स को एनएचआईए ने दी बड़ी राहत। फास्टैग यूजर्स को एनएचएआई ने बड़ी राहत दी है। दरअसल सरकार ने केवाईसी अपडेट की डेडलाइन को बढ़ा दिया है। पहले फास्टैग यूजर्स इकतीस जनवरी 2024 तक ही केवाईसी करवा सकते थे, लेकिन इसके अपडेट में अब छूट दे दी गई है। अब 28 फरवरी 2024 तक इसकी तारीख बढ़ चुकी है। आपको बता दें कि इससे पहले एनएचएआई और बैंकों को आदेश दिया गया था कि अगर केवाईसी नहीं है तो फास्टैग को ब्लैकलिस्ट कर दिया जाएगा। इसके अलावा इसे डीएक्टिवेट करने का भी निर्देश था, लेकिन अब लोगों को बड़ी राहत दी गई है। मालूम हो कि फास्टैग की मदद से सीधे वॉलेट या लिंक बैंक अकाउंट की मदद से टोल टैक्स का भुगतान किया जा सकता है। बेगूसराय का सिमरिया धाम लोगों के लिए बना आकर्षण का केंद्र। Bihar के बेगूसराय जिले में स्थित सिमरिया धाम लोगों के बीच आकर्षण का केंद्र बना हुआ है। मिथिला, मगध और अंग क्षेत्र की मील स्थली के रूप में इसे देखा जाता है। यहाँ मोक्षदायिनी उत्तर वाहिनी गंगा पर लाखों लोगों की भीड़ उमड़ती है। दूसरे राज्यों के अलावा यहाँ नेपाल से भी लोग पहुंचते हैं। यहाँ कल्पास मेला लगाया जाता है। वहीं सिमरिया धाम के विकास का कार्य चल रहा है। इसका सौंदर्यीकरण जून तक पूरा हो सकता है। मंत्री संजय झा के अनुसार कार्य पूरा हो जाने पर यह धार्मिक पर्यटन का एक बड़ा केंद्र बनकर उभरेगा। आपको बता दें कि यहाँ घाट पर सीढ़ी का निर्माण हो रहा है। इसके अलावा रिवर फ्रंट का निर्माण कार्य भी चल रहा है। मालूम हो कि बीते 30 मई 2023 को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सिमरिया धाम के कायाकल्प की शुरुआत की थी। सीएम नीतीश कुमार पीएम मोदी से करेंगे मुलाकात। Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात कर सकते हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार सात फरवरी को सीएम नीतीश दिल्ली जाएंगे और पीएम मोदी से मुलाकात करेंगे। 12 फरवरी को सदन में एनडीए की सरकार विश्वास मत हासिल करेगी। इससे पहले सीएम नीतीश कुमार दो दिन के दौरे पर दिल्ली जा सकते हैं। पीएम के अलावा नीतीश कुमार केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से भी मुलाकात करेंगे। इसके बाद वह आठ फरवरी की शाम पटना वापस लौट आएंगे। वहीं इससे पहले डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी और विजय कुमार सिन्हा ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की है। चर्चा है कि मुलाकात के दौरान नेताओं ने मंत्रिमंडल के विस्तार को लेकर चर्चा की है। Bihar में आरजेडी ने शराबबंदी को खत्म करने की की मांग। Bihar में आरजेडी ने अब शराबबंदी को खत्म करने की मांग कर दी है। इसको लेकर राष्ट्रीय जनता दल के राज्यसभा सांसद अमरेंद्र धारी ने कहा है कि Bihar में जब से शराबबंदी लागू हुआ है तब से सरकार 15 से बीस हजार करोड़ का नुकसान झेल रही है। मुख्यमंत्री ने शराबबंदी पर आंख बंद कर ली है। इसको लेकर केंद्र सरकार को कुछ सोचना चाहिए। अगर वह पैसा सरकार के पास वापस आएगा तो राज्य को स्पेशल कैटेगरी की जरूरत नहीं पड़ेगी।
आरजेडी के सांसद ने कहा है कि बिहार में शराब की होम डिलीवरी हो रही है। सांसद ने कहा कि इसको लेकर एक कमेटी बननी चाहिए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी और विजय कुमार सिन्हा ने की मुलाकात। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी और विजय कुमार सिन्हा ने मुलाकात की है। आपको बता दें कि बिहार में नई सरकार के गठन के बाद सम्राट चौधरी और विजय सिन्हा की प्रधानमंत्री से ये पहली मुलाकात है। बताया जाता है कि प्रधानमंत्री मोदी से इन्होंने मौजूदा राजनीतिक हालात पर चर्चा की है। इसके साथ ही राज्य में होने वाले मंत्रिमंडल विस्तार पर भी इन्होंने चर्चा की है। मालूम हो कि उप मुख्यमंत्री ने पीएम मोदी से मुलाकात से पहले केंद्रीय मंत्री अमित शाह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और बिहार भाजपा प्रभारी विनोद तावड़े से मुलाकात की थी। बता दें कि आगामी 12 फरवरी को एनडीए सरकार को विश्वास मत हासिल करना है। इसके बाद राज्य में मंत्रिमंडल के विस्तार की संभावना जताई गई। गुजराती ठग वाले बयान पर कोर्ट ने सुरक्षित रखा आदेश। बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री ने गुजरातियों को ठगा वाले बयान पर खेद जताया है। वहीं इस बयान पर शीर्ष अदालत ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है। इसमें पूर्व उप मुख्यमंत्री ने अहमदाबाद की अदालत में अपने खिलाफ लंबित मामले की सुनवाई गुजरात के बाहर स्थानांतरित करने की मांग की है। जस्टिस ए एस ओका और उज्जवल भुइयां की पीठ ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है। इससे पहले तेजस्वी यादव को कथित टिप्पणी को वापस लेते हुए उपयुक्त बयान को दाखिल करने का आदेश दिया गया था। आपको बता दें कि शिकायतकर्ता का आरोप है कि तेजस्वी यादव की टिप्पणी गुजरातियों को सार्वजनिक रूप से बदनाम और अपमानित करती है। इंग्लैंड पर भारत की जीत के बाद रोहित शर्मा ने इन दो खिलाड़ियों की की तारीफ। इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट जीतने के बाद भारतीय कप्तान रोहित शर्मा ने दो खिलाड़ियों की तारीफ की है। इन दोनों ही खिलाड़ियों ने इस जीत में अहम भूमिका निभाई है। जयप्रीत बुमराह और रोहित शर्मा इस खेल के हीरो रहे। यशस्वी ने पहली पारी में दोहरा शतक जड़ा था। इन्होंने 209 रन बनाए थे। वहीं जसप्रीत बुमराह ने पहली पारी में छह विकेट लिए तो दूसरी पारी में तीन विकेट अपने नाम किए थे। रोहित शर्मा ने बुमराह को चैंपियन खिलाड़ी बताया है। वहीं यशस्वी जायसवाल को लेकर कप्तान ने कहा है कि वह एक अच्छे खिलाड़ी हैं, वह अपने खेल को अच्छी तरह से समझते हैं, उन्हें अभी लंबा सफर तय करना है। टीम के कप्तान ने यह भी कहा है कि खिलाड़ी अभी युवा हैं और उन्हें सीखने की जरूरत है। कई कारणों से दर्ज है भारत के इतिहास में आज की तारीख। आज के दिन वर्ष उन्नीस सौ उनसठ में अन्ना चांडी केरल उच्च न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश बनी थी। आज के दिन वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में देश का पहला पेसमेकर बैंक कोलकाता में स्थापित हुआ था। आज के दिन वर्ष 2002 में भारत ने सीमा में घुस आए पाकिस्तान के जासूसी विमान को मार गिराया था। आज के दिन वर्ष 2008 में प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने आइसलैंड के राष्ट्रपति रैगरा ग्रिमसन से बातचीत की और देश में औद्योगिक विकास में उल्लेखनीय योगदान के लिए उद्योगपति एमपी जिंदल को उद्योग रत्न से सम्मानित किया गया। साथ ही भारत सरकार ने असम के माजुली द्वीप को वर्ष 2008 के विश्व विरासत सूची में शामिल करने के लिए सांस्कृतिक भू स्तर के वर्ग में मनोनीत किया।
आज के वायरल खबर में हम बात करेंगे बारह हजार पाँच सौ रुपए देकर चार करोड़ रुपए रिटर्न पाने के बारे में। इंटरनेट के इस जमाने में कई ऐसी खबरें हैं जो वायरल होती रहती हैं, लेकिन सभी खबरें सच हो ये जरूरी नहीं है। अब इसी कड़ी में एक और ऐसी खबर सामने आई है जो सोशल मीडिया पर वायरल होती दिख रही, जहां कहा जा रहा है कि बारह हजार पाँच सौ रुपए देकर आप चार करोड़ और बासठ लाख रुपए का रिटर्न पा सकते हैं। यह खबर केंद्रीय bank reserve bank of India के नाम पर फैलाई जा रही है, लेकिन आपको बता दें कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया या उनके किसी भी अधिकारी द्वारा ऐसा कोई दावा नहीं किया गया है, ना ही ऐसी कोई स्कीम निकाली गई है। इस खबर को पीआईबी ने भी अपने सोशल मीडिया हैंडल पर शेयर किया है और इसे फर्जी बताया है। व्हाट्सएप के इस फीचर से चुटकियों में मिलेंगे पुराने मैसेज। कई बार ऐसा होता है कि व्हाट्सएप पर पुराने मैसेजेस को ढूंढने के लिए लंबा स्क्रॉल करना पड़ता है। ऐसा करने से हम परेशान भी हो जाते हैं, लेकिन अब आप लंबे से लंबे और पुराने मैसेज को सेकेंडों में ढूंढ सकते हैं। लेकिन इसके लिए जरूरी है कि आपको अपने किए गए मैसेज की डेट याद हो। इसे ढूंढने के लिए आप व्हाट्सएप के कैलेंडर फीचर का उपयोग कर सकते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले कॉन्टैक्ट के चैट पेज पर आना होगा। यहाँ पर मैसेज सर्च करने के लिए ऊपर में आ रहे सर्च बार को क्लिक करना होगा। फिर बाईं तरफ दिख रहे कैलेंडर आइकन को क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपने जिस डेट को मैसेज भेजा है उसे कैलेंडर से सेलेक्ट करें। ऐसा करते ही आप चैट पेज पर उस डेट को भेजे गए मैसेज पर आ जाएंगे और अपने भेजे गए उस मैसेज को आसानी से ढूंढ लेंगे। राष्ट्रपति भवन के अमृत उद्यान में घूमने के लिए ऑनलाइन टिकट करें बुक। राष्ट्रपति भवन के अमृत उद्यान में घूमने के लिए ऑनलाइन टिकट बुक किया जा सकता है। दो फरवरी से अमृत उद्यान आम लोगों के लिए खोल दिया गया है। इकतीस मार्च तक यह लोगों को घूमने के लिए खुला रहेगा। इससे पहले मुगल गार्डन के नाम से जाना जाता था, लेकिन अब इसका नाम बदलकर अमृत उद्यान रख दिया गया है। यह सुबह दस बजे से पाँच बजे तक के लिए खुला रहेगा। यहाँ पं-, यहाँ पंद्रह एकड़ में एक सौ उनसठ तरह के फूल लगाए गए हैं। ऑनलाइन टिकट बुक करने के लिए विजिट राष्ट्रपति भवन डॉट जी ओ वी पर विजिट करना होगा और शहर, डेट आदि का चयन करके टिकट बुक करना होगा। सीबीएसई की दसवीं और बारहवीं बोर्ड परीक्षा का एडमिट कार्ड जारी। सीबीएसई की दसवीं और बारहवीं बोर्ड की परीक्षा का एडमिट कार्ड जारी हो गया है। बोर्ड ने अपनी आधिकारिक website C B S E dot G O V dot in पर इसे जारी किया है। एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने के लिए यूजर आईडी, पासवर्ड और सिक्योरिटी पिन की मदद लेनी होगी। इसके बाद छात्र एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकेंगे। यूजर आईडी के तौर पर एफिलिएशन नंबर दर्ज करना होता है। आपको बता दें कि स्कूल की ओर से छात्रों का एडमिट कार्ड डाउनलोड कर दिया जाएगा। वहीं परीक्षा के बारे में बता दें कि सीबीएसई दसवीं और बारहवीं की परीक्षा पंद्रह फरवरी से शुरू हो रही है। दसवीं की परीक्षा तेरह मार्च तक चलेगी। वहीं बारहवीं की परीक्षा दो अप्रैल को समाप्त हो जाएगी। दोनों ही कक्षा की परीक्षा एक शिफ्ट में साढ़े दस से लेकर डेढ़ बजे तक ली जाएगी। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, current affairs और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवालों में आपने कितना सही उत्तर दिया है यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। भाजपा के वरिष्ठ नेता लाल कृष्ण आडवाणी को किस पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? ऑप्शन ए है भारत रत्न, ऑप्शन बी है पद्मश्री, ऑप्शन सी है पद्म भूषण, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं।
इसका सही उत्तर है भारत रत्न। हाल ही में किसने नौ इनक्रेडिबल ईयर्स हरियाणा गवर्नमेंट पुस्तक का विमोचन किया है? ऑप्शन ए है राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, ऑप्शन बी है उपराष्ट्रपति श्री जगदीप धनखड़, ऑप्शन सी गृह मंत्री अमित शाह, ऑप्शन डी है पीएम मोदी। इसका सही उत्तर है उपराष्ट्रपति श्री जगदीप धनखड़। किस राज्य में पूर्वी क्षेत्र कृषि मेला 2024 शुरू हुआ है? Option A Bihar, option B Assam, option C Jharkhand, option D Uttar Pradesh. इसका सही उत्तर है झारखंड। दरभंगा का नाम तुगलकपुर किसने रखा था? ऑप्शन ए है मोहम्मद बिन तुगलक ने, ऑप्शन बी है फिरोज शाह तुगलक ने, ऑप्शन सी सिकंदर लोदी ने, ऑप्शन डी इब्राहिम लोदी ने। इसका सही उत्तर है मोहम्मद बिन तुगलक ने। patna में 1930 के नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? ऑप्शन ए कुंवर सिंह ने, ऑप्शन बी है अंबिका कांत सिंह ने, ऑप्शन सी है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने, ऑप्शन डी है सत्यनारायण सिंह ने। इसका सही उत्तर है अंबिका कांत सिंह ने। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है रंजीत मिश्रा, रामनवमी मांझी, विवेक गुप्त वंशी, सादुल्ला पालवी, बाबूलाल मरांडी, प्रहलाद महतो, मोहम्मद साकिर हुसैन, अर्नव आनंद, अरविंद राय, नौसाद रजा, मोहम्मद नासिर हुसैन, महिमा मनोज यादव, प्रमिला कुमारी, कुलदीप कुमार, ब्रिजनंदन। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आरजेडी सांसद अमरिंदर धारी की शराबबंदी को खत्म करने की मांग पर आपकी क्या राय है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।